केंद्र सरकार द्वारा पेश किए गए तीन कृषि कानूनों के खिलाफ किसान गत करीब तीन माह से आंदोलनरत हैं। इसकी शुरुआत पंजाब से रेल रोकने को लेकर की गई थी, जो बढ़ते हुए देश की राजधानी के प्रवेश द्वारों को रोकने तक आ गई। हालाँकि ये रोष यहाँ भी नहीं रुका, बल्कि कृषि कानूनों को लेकर 26 जनवरी को देश की राष्ट्रीय धरोहर पर किसी एक संगठन का झंडा फहराने और देश की राजधानी में हिंसा तक की गई। इसको लेकर सरकार ने कई उपद्रवियों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई भी की है, लेकिन किसान आंदोलन है कि थमने का नाम नहीं ले रहा। इस आंदोलन को लेकर जहाँ देश भर के विपक्षी दल एकजुट हो गए, वहीं अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर भी इसको समर्थन दिया जा रहा है। लेकिन सवाल ये उठता है कि आखिर इस आंदोलन को लेकर फंडिंग कौन कर रहा है? हालाँकि इस मामले में खबर तो यहाँ तक निकलकर सामने आ रही है कि इसके पीछे कथित आतंकी संगठन खालिस्तान का हाथ है और इस बात की पुष्टि स्वीडिश पर्यावरण कार्यकर्ता ग्रेटा थनबर्ग के ट्विटर हैंडल के टूल किट से भी हो रही है। सवाल यह भी उठता है कि आखिर खालिस्तान का इसके पीछे मकसद क्या है? आरोप है कि किसान आंदोलन की आड़ में भारत को बदनाम करने की साजिश हो रही है। स्वीडन पर्यावरण कार्यकर्ता ग्रेटा थनबर्ग ने सोशल मीडिया के विभिन्न टूलों का इस्तेमाल करते हुए लोगों को विदेशों में भारतीय दूतावासों पर प्रदर्शन करने के लिए उकसाया है। विरोध के फोटो भी ट्विटर पर पोस्ट करने के लिए कहा है। सवाल उठता है कि जो आंदोलन भारत में हो रहा है, उसको लेकर विदेशों में प्रदर्शन की क्या जरूरत है? जाहिर है कि ऐसी ताकतें सक्रिय हैं जो भारत को मजबूत नहीं देखना चाहती हैं। जिस भारत ने चीन जैसे शक्तिशाली देश से सैन्य मुकाबला किया और आतंकी देश पाकिस्तान में घुसकर एयर स्ट्राइक की, उसी भारत को कमजोर बताने की कोशिश हो रही है। असल में कुछ ऐसे लोग हैं जिन्हें जम्मू कश्मीर में शांति पसंद नहीं है और न ही अयोध्या में राम मंदिर बनने से खुशी है। ऐसे लोग भारत को बदनाम करने का कोई अवसर नहीं छोड़ते हैं। वहीं देश के उन विपक्षी दलों का क्या मंतव्य है जो कृषि कानूनों का विरोध कर रहे हैं? क्या उन लोगों का आज के दौर में समर्थन कर रहे हैं जो देश में एक भय का माहौल सा बनाते दिख रहे हैं? क्या इन विपक्षी दलों के नेताओं ने अपने शासनकाल के दौरान किसानों की सुध ली थी, जबकि उस दौरान लाखों की संख्या में किसानों ने आत्महत्या तक की, लेकिन उनके दरवाजे पर कोई भी नेता जल्दी जाने को तैयार नहीं होता था।
कभी सूखे से, कभी फसल की उचित कीमत ना मिलने पर, कभी प्राकृतिक आपदा से फसल के बर्बाद होने के बाद भी किसानों को उचित मुआवजा नहीं मिलता था। लेकिन तब उन्हें कोई नहीं पूछता था और तब कोई किसान नेता उनके समर्थन में धरना नहीं देता था, ना ही उनकी मांगों को राष्ट्रीय स्तर पर कोई उठाया जाता था। क्या तब उन्हें किसानों की पीड़ा नहीं दिखाई देती थी? क्या तब किसान किसान नहीं थे? वो क्या आज ही किसान बने हैं? क्या राकेश टिकैत की यह मांग उचित है कि तीन क्विंटल गेहूं की कीमत एक तोला सोने के बराबर हो? अगर उनकी इस मांग पर गौर करें तो वो गरीब कहां जाएंगे जो राशन कार्ड पर सरकार से खाद्य पदार्थ प्राप्त करते हैं? वो दिहाड़ीदार मजदूर कहां जाएंगे जो कड़ी मशक्कत के बाद भी दो वक्त की रोटी तक का जुगाड़ मुश्किल से कर पाते हैं? क्या टिकैत की मांग राष्ट्रहित में है? क्या किसान आंदोलन के बहाने टिकैत जैसे किसान नेता उत्तर प्रदेश में होने वाले आगामी विधानसभा चुनाव का प्लेटफॉर्म तो तैयार नहीं कर रहे हैं? अब दिल्ली की सीमाओं पर पिछले ढाई माह से बैठे किसानों ने ये घोषणा की है कि 6 फरवरी को देश भर में नेशनल हाईवे जाम किए जाएंगे। दोपहर 12 से 3 बजे तक का समय जाम के लिए दिया गया है। ये पहला अवसर है जब तीन कृषि कानूनों का विरोध करने वाले किसानों ने दिल्ली से किसी प्रदर्शन का ऐलान किया है। 26 जनवरी को ट्रैक्टर मार्च दिल्ली में ही रखा गया था, लेकिन इस बार विरोध देश भर में रखा गया है। नेशनल हाईवे जाम वाले विरोध से ही पता चलेगा कि किसान आंदोलन को देश भर में कितना समर्थन प्राप्त है। अभी 211 आंदोलन संस्था है, लेकिन हजारों लोग ढाई माह से लगातार बैठे हैं, इसलिए आंदोलन का महत्व तो है ही। सरकार की ओर से भी बार-बार कहा गया है कि दिल्ली की सीमाओं पर धरना देने वाले किसान पूरे देश के किसानों का प्रतिनिधित्व नहीं करते हैं। सरकार का दावा है कि तीनों कृषि कानूनों को लेकर अधिकांश किसान खुश हैं, क्योंकि इससे किसानों की खुशहाली होगी। सरकार और आंदोलनकारियों के अपने अपने तर्क हो सकते हैं, लेकिन 6 फरवरी को पता चलेगा कि इस आंदोलन से देश भर में कितना समर्थन है। चक्का जाम पर भी सरकार अपनी नजर टिकाए हुए है। केंद्र सरकार नहीं चाहती कि 26 जनवरी जैसी हिंसा हो। हालांकि संयुक्त किसान मोर्चा ने 6 फरवरी के चक्के जाम से दिल्ली महानगर को अलग रखा है, यानी 6 फरवरी को दिल्ली में जाम नहीं होगा। भले ही नेशनल हाईवे केंद्र सरकार के अधीन आते हों, लेकिन कानून व्यवस्था की जिम्मेदारी राज्य सरकारों की है। देखना होगा कि चक्का जाम से कांग्रेस शासित राज्य राजस्थान, पंजाब और छत्तीसगढ़ में कैसे निपटा जाता है।
किसानों को इस बात के लिए बरगलाया गया है कि यह कानून आपके, आपकी जमीन को ले जाएंगे। मैं कहता हूं कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग के एक्ट में कोई एक प्रावधान बताए, कोई एक प्रावधान बताए
Please don't, please don't.
Let him speak.
खड़गे जी खड़गे जी खड़गे जी दुनिया जानती है, खड़गे जी दुनिया जानती है, पानी से खेती होती है, खून से खेती सिर्फ कांग्रेस ही कर सकती है, भारतीय जनता पार्टी खून से खेती नहीं कर सकती।
Let him speak. He'll counter later. Let him speak. You can speak later.
और इसलिए मैं सभापति महोदय आपके माध्यम से कहना चाहता हूं, कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग एक्ट का कौन सा प्रावधान है जो प्रावधान किसी भी व्यापारी को उस किसान की जमीन छीनने की इजाजत देता है? लेकिन लोगों को भड़काया जा रहा है, जमीन चली जाएगी। को
No, no, please, no comments from either side. No comments, please. Let, let the Honorable Minister speak.
जहां पर भी एक्ट में अगर कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग का प्रावधान किया है, कॉन्ट्रैक्ट मूल्य का प्रावधान किया है, कॉन्ट्रैक्ट मूल्य से फसल का मूल्य बढ़ेगा सीजन पर तो उसका बोनस के रूप में हिस्सा किसान को मिलेगा, ये प्रावधान किया गया है। और किसान इस एक्ट से कभी भी बाहर हो सकता है, व्यापारी कभी भी बिना पैसे दिए इस एक्ट से बाहर नहीं हो सकता। और मैं सभापति महोदय आपके माध्यम से कहना चाहता हूं, पंजाब सरकार का कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग एक्ट उठाइए, हरियाणा सरकार का कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग एक्ट उठाइए, और वो तो हुड्डा जी के समय पारित हुआ था।
उधर कृषि कानूनों के विरोध में जहां किसान पिछले करीब सवा दो महीने से राजधानी दिल्ली में आंदोलन कर रहे हैं, वहीं आंदोलन को लेकर राज्यसभा में भी पिछले तीन दिनों से लगातार चर्चा हो रही है। राज्यसभा में केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा कि हमारी सरकार गांव और किसानों के विकास के लिए प्रतिबद्ध है। कृषि कानूनों और किसान आंदोलन पर कृषि मंत्री ने कहा, देश में सिर्फ एक राज्य के किसानों को कानून को लेकर गलतफहमी है। किसानों को भड़काया जा रहा है कि उनकी जमीन चली जाएगी। कोई हमें बताए कि कानून के किस प्रावधान में किसानों की जमीन छीनने का जिक्र है। उन्होंने कहा, मैं प्रतिपक्ष का धन्यवाद करना चाहूंगा कि उन्होंने किसान आंदोलन पर चिंता की और आंदोलन के लिए सरकार को जितना कोसना जरूरी था उसमें भी कंजूसी नहीं की। कृषि मंत्री के भाषण के दौरान विपक्ष ने खूब हंगामा भी किया। तोमर ने कहा, बदलाव के प्रस्ताव का मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि इन कानूनों में कुछ गलत है। कांग्रेस सिर्फ खून से खेती करना जानती है, भाजपा सिर्फ पानी से खेती करती है। उन्होंने कहा कि पंजाब सरकार के कानून में किसान जेल जा सकते हैं, लेकिन हमारे कानून में ऐसा कुछ नहीं है। किसान जब चाहे इस कानून से अलग हो सकता है। वहीं नरेंद्र तोमर ने दीपेंद्र हुड्डा से संसद में चल रहे ये कानून भूपेंद्र हुड्डा कमेटी की रिकमेंडेशन है और कॉन्ट्रैक्ट फार्मिंग कानून पहले ही भूपेंद्र सिंह हुड्डा हरियाणा में लागू कर चुके हैं। कितने लोगों की जमीन अभी तक गई है ये देश को बताएं।
पंजाब में भी कॉन्ट्रैक्ट फ़ार्मिंग लागू है और वहाँ पर किसान अगर कानून तोड़ता है तो उसको सजा का प्रावधान है और साथ में पाँच लाख तक जुर्माना है। जबकि केंद्र सरकार ने इन कानूनों में सुधार कर नया कानून लाया है, उसमें किसी भी कीमत पर किसान की ज़मीन नहीं जाएगी, इसका प्रावधान किया गया है और व्यापारी बगैर भुगतान करे कानून नहीं रद्द कर सकता, जबकि कानून किसान कभी भी रद्द कर सकता है। कृषि कानूनों को काले कानून बताने वाले दीपेंद्र हुड्डा केवल एमएसपी की ही बात करते रहे, जबकि नरेंद्र तोमर पूछते रहे इन कानूनों में काला क्या है। इस पर पूरे विपक्ष को सांप सूंघ गया, किसी ने एक लाइन भी गलत नहीं बताई। आखिर इस दौरान जवाब क्यों नहीं दे पाए विपक्ष के नेता? वहीं दूसरी तरफ़ किसानों के चक्का जाम को लेकर दिल्ली पुलिस के सीनियर पुलिस अधिकारियों की पुलिस कमिश्नर के साथ मीटिंग भी हुई।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.